नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, academyofteachers में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि BHU BEd entrance exam में जो लैंग्वेज ग्रुप में English के क्वेश्चंस आते हैं उन्हें कैसे सॉल्व करना है। बहुत सारे लोगों का ये सवाल था और स्पेशली जो लोग संस्कृत ऑनर्स को लेकर के या संस्कृत लैंग्वेज से पढ़े होते हैं उन लोगों के लिए English बहुत ही टफ होती है। तो यह वीडियो उन सभी के लिए रामबाण है जो कि English से डरते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका लाइक ही है जो हमें प्रोत्साहन देता है। और फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। कोई भी सजेशन हो, कोई भी सुझाव हो, आप हमें ज़रूर दीजिएगा और आप हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ करके अपनी बात ज़रूर रखिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों, उन टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे सबसे पहले कि क्या-क्या पूछा जाता है। तो सबसे पहला जो मेन टॉपिक है सेंटेंस, सेंटेंस फॉर्मेशन वाली जो बात होती है, तो सेंटेंस का चेंज करना आता है। जैसे मान लीजिए असर्टिव सेंटेंस है उसे नेगेटिव बनाना है, या नेगेटिव सेंटेंस दिया गया है उसे अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है, या एक्सक्लेमेटरी दिया हुआ है उसे हमें चेंज करना है, या हमें कंपाउंड सेंटेंस दिया हुआ है उसे हमें सिंपल सेंटेंस में चेंज करना है। इस प्रकार के सेंटेंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब अगर देखें एरर फाइंडिंग की, तो एरर फाइंडिंग के लिए जो है इसमें सभी जो पार्ट ऑफ स्पीच में जितने टाइप होते हैं उन टाइप से पूछ लिया जाता है, या सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछ लिया जाता है कि इस पार्ट में या जो क्वेश्चन दिया है उसके किस पार्ट में एरर है। इसके अलावा पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस तो आप जानते ही हैं, पैसिव वॉइस से एक्टिव वॉइस में और एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में ये दो प्रश्न फिक्स होते हैं जो पूछे ही पूछे जाते हैं। अब बात करें अगर स्पीच की, या जिसे नरेशन कहते हैं, डायरेक्ट एंड डायरेक्ट स्पीच कहते हैं, इसमें भी वही दो प्रश्न बनते हैं। इस प्रकार से चार प्रश्न आपके एक तरह से फिक्स हो जाते हैं। अब बात करेंगे प्रीपोजिशन की, तो प्रीपोजिशन जो होते हैं दोस्तों, प्रीपोजिशन से संबंधित प्रश्न जो होते हैं एकदम सामान्य प्रश्न होते हैं, ज़्यादा कठिन आपको आते नहीं हैं, लेकिन अभ्यास की ज़रूरत है। और अगर देखा जाए तो पिछले सात साल में जो है लगभग दस क्वेश्चन प्रीपोजिशन से पूछे गए हैं, तो ये भी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बात जब आर्टिकल किया है तो आर्टिकल से अभी तक में जो है सिर्फ दो बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है, कोई भी टॉपिक आप नहीं छोड़ सकते। फिर देखें क्वेश्चन टैग को, तो क्वेश्चन टैग से एक दो प्रश्न पूछ ही लिया जाता है। अगला जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है वो वर्ब फॉर्म होता है। कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि इसका पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म क्या होगा। ये पहले पूछा जाता था, संभावना अब भी है, लेकिन जब आप पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म समझते हैं तभी आप टेंस को कर पाते हैं, ठीक है। तो पास्ट पार्टिसिपल तो आप ऑलरेडी जो है टेंस को करने में, वॉइस को करने में सीख ही जाएंगे। पास्ट पार्टिसिपल मतलब वर्ब थर्ड फॉर्म का यूज करना।
इसके बाद इडियम, इडियम जो होते हैं जिसे मुहावरा कहते हैं, तो इडियम से सवाल पूछे जाते हैं। और अगर देखें पिछले नौ सालों में तो इसमें दस प्रश्न पूछे गए हैं और इसी प्रकार से फ्रेजल वर्ब से भी लगभग सात या आठ प्रश्न पूछे गए हैं। तो इडियम और फ्रेजल वर्ब जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पार्ट ऑफ स्पीच में कन्वर्जन आता है दोस्तों ज़्यादातर, या ये पूछ लिया जाता है कि किस पार्ट ऑफ स्पीच में आएगा, अथवा मान लीजिए कि वर्ब दे दिया गया है इसका नाउन फॉर्म क्या होगा या एडजेक्टिव फॉर्म क्या होगा, इन सब चीज़ों को जो है पूछ लिया जाता है। और कन्वर्जन के साथ साथ ये भी पूछ लिया जाता है कि इसमें जो है कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, तो इसे क्लियर करना होगा। अब सिंगुलर प्लूरल पूछ लिया जाता है कभी-कभी, पिछले साल भी एक सिंगुलर से प्लूरल बनाना पूछ लिया गया था। और आगे बढ़ें अगर तो क्लॉज से, क्लॉज में जो है पहचानने को आ चुका है कि नाउन क्लॉज है या एडजेक्टिव क्लॉज है, तो क्लॉज के बारे में आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए। स्पेलिंग के लिए देखिए दोस्तों, स्पेलिंग से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक या दो प्रश्न हर साल स्पेलिंग से पूछ लिए जाते हैं कि करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है या इनमें से कौन सा जो है मिस स्पेल्ड है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर देखें स्पेलिंग एरर के बाद जो है कंफ्यूजिंग वर्ड्स पूछ लिए जाते हैं, जैसे बिसाइड और बिसाइड्स के बीच क्या अंतर होगा या लेटर और आफ्टर में क्या डिफरेंस होगा, तो इसमें ये पूछा नहीं जाता, ये पूछ लिया जैसे सेंटेंस में दे दिया गया। इसके अलावा टेंस तो आपको पढ़ना ही है, क्योंकि बिना वॉइस, बिना टेंस के आप वॉइस नहीं समझ सकते, नरेशन नहीं समझ सकते, तो आपके टेंस के सभी प्रकार आप लोगों को आने चाहिए और उसके कैसे हर प्रकार में कैसे कैसे सेंटेंस बनते हैं उससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछ लिया जाता है, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से रिलेटेड आप लोगों को फैक्ट तैयार करना होगा कि किसी भी एक बंदे को जिसमें जो ऐसी क्वालिटी उसे क्या कहेंगे, तो इससे रिलेटेड वन वर्ड पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों ये तो टॉपिक्स हैं जिनसे रिलेटेड, जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब अगर बात करें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का मैं नाम गिना देता हूँ। इन लोगों, इन टॉपिक्स पर अगर आप फोकस करें तो अच्छा मार्क्स पा सकते हैं, जैसे subject verb agreement, preposition, finding error, article, phrasal verb, idiom and phrase, grammatical function, tense, either or neither or, ये जो बनते हैं clause, some confusing words, gerund, part of speech, voice, narration, one word substitution, clause और चेंजेस ऑफ सेंटेंस, मतलब सेंटेंस को चेंज करना। तो इन सभी टॉपिक्स को आप लोग अच्छे से क्लियर करेंगे, इन सभी टॉपिक्स को आपको पढ़ना है। अब बात ये करते हैं कि इनको पढ़ना कैसे, इनको तैयार करने कैसे करना है, जिन जो लोग बेसिक पर हैं उनके लिए क्या हो सकता है उसे बात। अब बात आती है कि किन टॉपिक को आप छोड़ सकते हैं, किन टॉपिक पर आप फोकस करके आप ज़्यादा अच्छे मार्क्स कर, स्कोर कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सौ प्रश्न में से अगर आप सत्तर से पचहत्तर प्रश्न तक कर ले जाते हैं सही सही, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। ऐसे में आप ये समझ सकते हैं कि हर एक बंदे का कुछ ना कुछ लगभग 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जो हर एक बंदे को नहीं आते। तो आप परफेक्ट होने की कोशिश ना करें, स्पेशली जिन लोगों को English कम आती है उन लोगों के लिए कह रहा हूँ, वो लोग सिर्फ और सिर्फ व्याकरण पर फोकस करें और व्याकरण पर फोकस, व्याकरण बोले तो English ग्रामर पर फोकस करें और लैंग्वेज के पीछे बिल्कुल ना जाएं, मतलब वर्ड्स के पीछे ना जाएं, वोकेबलरी अपने मेंटेन करने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि उससे आपको कोई विशेष फ़ायदा नहीं मिलने वाला। उन क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हैं। यही हमारी स्ट्रेटजी है और यही फॉलो करते हुए हम लोग आगे बढ़े हैं। अब अगर बात करें कि English ग्रामर आपको कैसे तैयार करना है, तो उसके लिए सबसे आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप पार्ट ऑफ स्पीच से शुरू करिए और पार्ट ऑफ स्पीच से शुरू करते हुए आप जो है सेंटेंस फॉर्मेशन तक जाइए। सेंटेंस फॉर्मेशन के बाद आप टेंस सीखिए, टेंस सीखने के बाद वॉइस सीखिए, मतलब कि एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस जानिए, और पैसे फिर उसके बाद जो है नरेशन सीखिए, और तो इस तरह से आप नरेशन तक पहुंचेंगे, नरेशन से। और इसके अलावा जितने टॉपिक्स हैं तो टॉपिक वाइज हम कोशिश करेंगे कि आपको वीडियो प्रोवाइड करा दिए जाएं। बात अगर English लिटरेचर की करें तो English लिटरेचर से एकदम सामान्य प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि इस रचना का संबंध किससे है, मतलब ये किसी कोई क्रिएशन है तो वो किसकी है, तो मेनली जो जो राइटर हैं या पोएट हैं उन और उनकी रचनाएं, ये इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसके लिए हम आपको वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। तो इस तरह से आप फॉलो करते हुए आप अच्छा स्कोर इसमें कर सकते हैं। तो इन सभी स्टेप्स को आप फॉलो करते हुए तैयारी कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को हमारा बताया गया तरीका पसंद आया होगा और ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी तैयारी हो और ऐसे ही हमारे एक्सपीरियंस का लाभ उठाएं और हमें भी अच्छा लगेगा। तो अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोगों को यह चैनल पूरी तरह से हेल्पफुल होगा। और हाँ दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो आप लोगों को नोटिस करनी चाहिए कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइए, वहाँ पर डिफरेंट टॉपिक्स के प्लेलिस्ट बने हुए हैं और डिफरेंट वीडियोस के आप लोगों को लिंक प्रोवाइडेड हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर जाया करिए, उसमें कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए खास होता है। उसमें जा करके आप डिफरेंट टॉपिक्स पर like current educational scenario, teaching aptitude से रिलेटेड एमसीक्यूज या प्रीवियस ईयर सॉल्व्ड पेपर या स्ट्रेटजी से रिलेटेड वीडियो प्रोवाइडेड हैं और कंटेंट से भी रिलेटेड वीडियो प्रोवाइडेड हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और जैसी आपकी ज़रूरत है वैसा वीडियो देखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।